ठीक है वरुण, तो आज दो अहम पहलू हैं जिन पर चर्चा करनी बहुत जरूरी है। एक tejashwi yadav का बयान जो कि 23 जून से पहले कार्रवाई हो सकती है विपक्ष के नेताओं के खिलाफ, ये एक बहुत बड़ा बयान है। और दूसरा जो अब जोड़-तोड़ की जो राजनीति अब आप और congress के बीच, यानी आप पार्टी का जो खुला ऑफर। तो राजीव, मैं आपसे दोनों ही मामलों पर मैं चाहूंगी आप विश्लेषण कीजिए, क्योंकि अगर tejashwi yadav अचानक से ये बयान दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं आग है, क्योंकि यूं ही तो धुआं नहीं उठा। दूसरा, जो ये आप और congress के बीच जो ये अब शुरू किया गया है आप पार्टी की तरफ से, अब सीधा ऑफर जो दिया गया है, मैं समझना चाहूंगी राजीव, आखिर congress बड़ा संभल संभल कर कदम अपने पत्ते साफ नहीं कर रही है, बताइए जरा क्यों?
देखिए, दो तीन प्रदेश ऐसे हैं और दो तीन नेता ऐसे हैं, एक अरविंद केजरीवाल, दूसरे ममता बनर्जी, जिनको, जिनके साथ congress के रिश्ते बहुत सहज नहीं रहते हैं। और, आ, इन दोनों नेता, ये दोनों नेता भी congress को बहुत ज़्यादा स्पेस अब तक देते नहीं आए हैं। आ, अरविंद केजरीवाल और ममता बनर्जी अपने अपने राज्यों के बहुत मजबूत नेता हैं। बात यह है कि, आ, अगर आपको विपक्ष की राजनीति करनी है मौजूदा समय में तो आप congress को इग्नोर करके विपक्ष की राजनीति नहीं कर सकते, क्योंकि कोई माने या ना माने, आज भी congress पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है, जिसकी, आ, जिसकी, जिसकी पहचान, जिसका असर, जिसके कार्यकर्ता चाहे एक हो, चाहे एक हज़ार हो, चाहे एक लाख हो, देश के हर हिस्से और हर इलाके में है। तो congress पार्टी विपक्ष की नेता के तौर पर है और विपक्षी एकता का जो स्टीयरिंग व्हील है, आ, वो, आ, congress पार्टी है। जब आप विपक्षी एकता की बात करते हैं तो माइनस congress कोई विपक्षी एकता का मतलब नहीं है। लेकिन अरविंद केजरीवाल की, आ, की सियासी मजबूरी ये है और congress पार्टी की भी कि दोनों के खेलने की पिच एक है। आ, दिल्ली और पंजाब में congress पार्टी एक समय बहुत मजबूत स्थिति में रही है। ऐसे में अरविंद केजरीवाल के वहाँ मजबूत होने के बाद congress उनके स-, ओ, ओ, उन, उनके सामने सरेंडर कर दे, समर्पण कर दे, तो ये पार्टी के लिए लंबे समय का नुकसान का सौदा हो सकता है। और अरविंद केजरीवाल अगर congress पार्टी के सामने नतमस्तक हो जाएं तो फिर उनके पार्टी के अस्तित्व पर ही खतरा पैदा हो जाएगा। ऐसे में दोनों बीच का रास्ता निकाल सक-, निकालना चाहते हैं और उसकी वजह सिर्फ एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनका शासन है। के अरविंद केजरीवाल, आ, निश्चित तौर पर पिछले सात आठ वर्षों में किसी मुख्यमंत्री ने सबसे ज़्यादा संघर्ष और या सबसे ज़्यादा लड़ाई या सबसे ज़्यादा हमला अगर केंद्र सरकार पर किया है तो उसका नाम अरविंद केजरीवाल है। लगातार आप देखती हैं कि उनके और केंद्र सरकार के बीच में तनातनी अलग-अलग मुद्दों को लेकर के होती रहती है। तो अगर आपको नरेंद्र मोदी से लड़ना है तो फिर सबको एक होना पड़ेगा, ये भी उन, उनको पता है। देखिए, जब ट्रैफिक के सिग्नल, आ, जो होता है पूजा, उस पर तीन लाइट होती है, एक रेड लाइट, एक येलो और एक ग्रीन।
रेड लाइट पे तो आप जा नहीं सकते, येलो पे आप तैयार होते हैं और ग्रीन पे चल देते हैं। तो आम आदमी पार्टी ने अब तक जो रेड लाइट जला रखी थी congress पार्टी के लिए, उसने पीली लाइट जला दी है। अब हरी लाइट जलेगी कि नहीं, ये congress पार्टी पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सौरभ भारद्वाज का ये बयान ट्रैफिक के उसी सिग्नल की तरह पीली लाइट जला देने की तरह है। अब जहाँ तक देश में बात आ रही है कि 23 जून को विपक्षी नेताओं की बैठक होने वाली है और tejashwi yadav को ऐसा डर सता रहा है कि विपक्ष के नेताओं पर सीबीआई और ईडी का शिकंजा कसेगा, तो ये ऐसा, ऐसी कोई बात वो नहीं कह रहे हैं। ऐसा कोई आ, आ, मतलब आग है तभी धुआं है। कुछ कुछ सत्यता इस बात में है, क्योंकि पिछले आठ वर्षों में और ख़ास करके पिछले चार वर्षों में सीबीआई और ईडी ने अपनी निगाहें जिस तरह विपक्ष के नेताओं की तरफ की हैं, उससे ये ए, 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 उससे ये बात निकल करके आती है। अगर आप देखें कर्नाटक के चुनाव में आठ करोड़ रुपए जो हाल में किसी भी नेता के घर से बरामद हुई सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है, वो चुनाव के दौरान bjp के एमएलए के यहाँ से मिली थी। वो आठ करोड़ रुपए में तीसरे दिन जमानत हो गई। वो आठ करोड़ रुपए कहाँ गए इसका कोई पता नहीं चला। यही बी एस येदियुरप्पा और यही हेमंत बिस्वा शर्मा जब bjp के विरोध में थे तो इनके बारे में गृह मंत्री अमित शाह ने इनके भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे होने का कैसा जिक्र किया था और बाद में यही अपनी अपनी पार्टियों में मुख्यमंत्री बने और इतना आ, जब उन्होंने पाला बदला तो वो मुख्यमंत्री बने। तो आप ओम प्रकाश राजभर का अभी आ, bjp का रिश्ता कैसा था जब विधानसभा के चुनाव हुए, और यकीन मानिए 2024 के लोकसभा चुनाव bjp ओम प्रकाश राजभर के साथ लड़ने के जा रही है। यही एकनाथ शिंदे और उनके साथ के जो विधायक लगातार शिवसेना में बने रहे थे और जब आ, आ, जो सरकार दूसरी महाविकास अघाड़ी की बनी थी तब इन नेताओं पर ईडी और सीबीआई के कितने नोटिस सम्मन जाया करते थे, और जब से ये टूट करके bjp के साथ सरकार बनाने में कामयाब हुए हैं तब से उनको कितने नोटिस गए, उनको कितने सम्मन गए, ये सबको पता है। और दूसरी बात यह है कि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश देश के दो सबसे बड़े राज्य हैं, इनकी इनकी सरकारों को, इनके गठबंधन की सरकारों को या इनकी चुनी हुई सरकारों को गिराकर भारतीय जनता पार्टी ने किस तरीके से आ, दोनों राज्यों में अपनी सरकार बनवाई, ये सबने देखा। कैसे सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस से बागी विधायकों को बस में भरकर चारों तरफ सिक्योरिटी देकर के विधानसभा पहुंचाया गया, ये देश ने देखा है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी पर, मौजूदा केंद्र सरकार पर अगर ये आरोप लगता है कि वो विपक्ष को तोड़ने के लिए, विपक्ष को मरोड़ने के लिए जितने भी शस्त्र हैं वो आजमाते हैं, तो इसमें कुछ न कुछ आग है तभी धुआं है। दूसरा पहलू ये है कि अगर विपक्ष के नेताओं ने परिवारवाद के नाम पर, जातिवाद के नाम पर सरकारें बनाई हैं और पिछले दो ढाई दशकों में लगातार भ्रष्टाचार या परिवारवाद का काम किया है, तो क्या सरकार बदलने के बाद सीबीआई और ईडी इस आधार पर जांच नहीं करेंगे कि वो लोग विपक्षी दल में चले गए हैं और क्या अपनी जांच को ख़त्म कर देंगे। अभी सबसे ज़्यादा चर्चा तमिलनाडु में सेंथिल बालाजी मंत्री, जिनके ऊपर ईडी ने जिनको अरेस्ट किया है, सबसे ज़्यादा चर्चा उस बात की है। लेकिन कम लोग ये बात जानते हैं कि सेंथिल बालाजी ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुख किया था और उन्होंने ये कहा था कि ये जांच रोक दी जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जांच एजेंसियों को जांच करने से नहीं रोका और उसी के बाद ये छापे स्टेट सेक्रेटरिएट पर पड़े हैं। ये बात ठीक है कि पहली बार राज्य सचिवालय या इस तरह से विधानसभा, जहां मुख्यमंत्री और मंत्रियों का कार्यालय है, एक केंद्रीय एजेंसी ने छापा मारा और इस तरीके से गिरफ्तार किया और गिरफ्तार मौजूदा मंत्री को इस तरीके से गिरफ्तार किया गया। लेकिन दूसरी तरफ ये भी बात है कि राज्य और केंद्र जो यूनियन गवर्नमेंट हमारी कही जाती है, तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन ने जो जनरल कंसेंट होती है सीबीआई के लिए उसको विड्रॉ कर लिया। ये भी उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला किया है। तो देश किस दिशा में जा रहा है और राजनीतिक विरोध की वजह से क्या हमारे केंद्र और राज्यों के जो संवैधानिक संबंध स्थापित हैं उसमें भी तनाव और दरार की स्थिति आ रही है और ये सिर्फ राजनीतिक वजहों से हो रहा है, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन इतना जरूर है कि 23 जून को एक बहुत बड़ी आशा लेकर विपक्षी दल बैठक कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ, और जो ये डर के साए में है तो इससे कई बार ये सवाल उठता है कि कहीं प्रधानमंत्री मोदी के अकेले डर से सारे के सारे विपक्षी एक तो नहीं हो रहे।
बिल्कुल, बहुत अच्छे से आपने राजीव इन तमाम पहलुओं को सबके सामने रखा है। विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों को ही, दोनों के ही एस्पेक्ट्स को बहुत अच्छे से आपने समझाया।